प्रन्वहों पवन कुमार, खलवन पावग्यान भन, जासुहरिदय आगार, वसी राम सरचाप धरी, जय जय श्री सीता राम, जय जय बजरंग वली, प्रियभिक्तों आज हम आपको श्री हनुमान जी महाराज का एक अमोग प्रयोग बताएंगे इस प्रयोग को करते ही हनुमान जी की गद्दी हिल जाती है, और हनुमान जी महाराज को अपने भक्त का दुरलब से दुरलब कार्य करना ही पड़ता है, इस उपाय को हनुमान जी के सामने करने मात्र से बड़े से बड़ा संकट एक पल में कट जाता है, परवत के समान भयन कर समस्या भी चूर चूर हो जाती है इस प्रयोग को मंगलवार से मंगलवार तक करने से ही व्यक्ती के जीवन के सभी दुख वकष्टों का तुरंत अंत हो जाता है कैसी भी परेशानी हो दूर हो जाती है और कैसा भी दुर्भाग्य हो ततकाल नश्ट हो जाता है प्रियभक्तों इस प्रयोग को करने से श्री हनुमान जी को अपने भक्तों के सभी दुख और कश्टों का अंत करना ही पड़ता है प्रियभक्तों हनुमान जी का ये अचूप प्रयोग तभी करे जब आप चारों तरफ से अधेरों में घिर गए हैं, आगे बढ़ने का रास्ता नहीं मिल रहा है, और परेशानियों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, जीवन में सब और संकट और अंधकार के सिवा कुछ नजर नहीं आता है, तो इस अचूप प्रयोग के प्रभाव से कुल बंध हो गए हैं, और अपना जीवन घोर गरीबी में काट रहे हैं, पैसो को लेकर जिनके घर में हमेशा क्लेश बना रहता है, रोजगार का कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, तो आप सभी भक्तों से निवेदन है, कि आज से ही संकट मोचंट श्री हनुमान जी महाराज की तुरंट शरण लेकर, सिर्फ मंगलवार से मंगलवार तक मात आठ दिन ये प्रयोग करके देखिए, प्रथम दिन से ही तुरंट असर देखेगा, प्रभु जी की अद्भुत कृपा से आपकी चिंता तुरंट मिटने लगेगी, अंधेरों से बाहर निकलने के रास्ते खुलने लगेंगे और जीवन में उन्नती के कई रास्ते बनने लगेंगे। कि सनातन धर्म से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल हनुमान जोती को सब्सक्राइब करके, कमेंट में जय श्री राम, जय बजरन बली लिखकर अपनी हाजरी अवश्य लगा दे। आने वाले अगले मंगलवार तक करूंगा या करूंगी फिर पुष्ट और जल हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दे। अब श्री हनुमान चालीसा का पाठ करने से पहले ये तीन चोपाई जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ग्यारा या एक्कीस बार जरूर बोले। उसके बाद संकट मोचन श्री हनुमान चालीसा के साथ पाठ करें, हनुमान जी को भोग लगाएं और आर्ती भी करें, इसी विदी से ये प्रयोग प्रति दिन आने वाले अगले मंगलवार तक करें, आप स्वयम देखेंगे कि हनुमान प्रभू की खृपा से आपकी समस्य का समाधान होने लगा है, अगले मंगलवार तक प्रति दिन साथ पाठ करने के बाद, फिर कम से कम तीन पाठ, हनुमान चालीसा के इसी विदी से रोजाना जरूर करते रहें, जब तक आपकी समस्याएं विलकुल खत्म ना हो जाएं, इस उपाए को करने से आपके सभी सभी कश्ट, सभी समस्या और परेशानी, हनुमान प्रभू की क्रिपा से हमेशा के लिए मिठ जाएंगे, और चारो और मंगल ही मंगल होगा, बहुत से भक्तों ने ये उपाए करके अपने जीवन में बड़े-बड़े लाब लिये हैं, ये एक सिधव आजमाया हुआ उप तो कमेंट में जय श्री राम, जय बजरंग बली जरूर लिखें, धन्यवाद